अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11th मार्च से लेकर 17th मार्च तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टारो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द ड्रीम. और देखिए ड्रीम के लिटरल मीनिंग को अगर हम देखें तो ख्वाब देखने की बात करता है, सपने देखने की बात करता है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड आप कोई ख्वाब, कोई सपना देख रहे हैं और देखिए सपने का ही दूसरा वर्जन होता है विजन क्रिएट करना। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाहते हैं उसी से रिलेटेड एक विजन आप क्रिएट कर रहे हैं और थोड़े से इमोशनल, थोड़े से सेंटिमेंटल भी अपने ख्वाब, ड्रीम या विजन को लेकर होते हुए दिख रहे हैं और कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच मिसिंग रहती हुई दिख रही है। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि सोच शायद आप बहुत ज़्यादा रहे हैं लेकिन उतना प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। अगर सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, सिचुएशन ऐसी है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर अदरवाइज you know आप सिर्फ ख्वाब देख रहे हैं, विजन क्रिएट कर रहे हैं और कॉन्क्रीट स्टेप्स नहीं ले रहे हैं तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और अगर आपकी इनिशियल स्टेज है, यानी कि अभी विजन क्रिएट करने वाली ही स्टेज है, तो भी कोई बात नहीं, लेकिन लेटर ध्यान रखें कि साथ ही साथ एक्शन इनिशिएटिव्स लेना भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Vision without action is nothing. Otherwise देखिए न्यूट्रल ये वीक रहता हुआ दिख रहा है बिकॉज द ड्रीम का card is not a negative card और पॉजिटिव कार्ड हो सकता है अगर आप एक्शन इनिशिएटिव्स भी अपने ड्रीम, अपने विजन के लिए इस वीक या फिर you know आने वाले टाइम में लें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द क्रिएटर का कार्ड है और ये कार्ड कहीं एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, बहुत ही एक डेयरिंग करेजियस एनर्जीज की भी बात करता है। क्रिएटर के लिटरल मीनिंग को देखें तो हो सकता है किसी चीज़ को क्रिएट करने की एक चाह, एक फायर, एक एनर्जी बहुत ज़्यादा आप महसूस कर रहे हैं। जो भी आप चाहते हैं उसी के लिए आप बहुत करेजियसली, बोल्डली एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जो डर गया सो मर गया, तो डरना तो नहीं है, बहुत कॉन्फिडेंटली जो भी ठीक लग रहा है उसके लिए लाइफ में आगे बढ़ना है। और जब भी ऐसी एनर्जीज होती हैं तो हम अपने गोल मकसद को पा लेते हैं और एक बहुत you know motivation रहती है चीज़ों को लेकर, जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती है किसी भी चीज़ को पाने के लिए। तो अगर आपको किसी भी चीज़ पे विश्वास आ गया तो उसके लिए आप इस वीक कुछ भी कर सकते हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ उस चीज़ को अचीव करने के लिए, पाने के लिए। तो नटशेल में बहुत एक बोल्ड, करेजियस, डिटर्मिनेशन वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। साथ ही साथ फिर से मैं कहूँगी मोटिवेशन, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए गिबियस मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you are very close to achieving your goal. तो जो भी आपका मकसद है, जो भी आप पाना चाहते हैं, उसको अचीव करने के आप बहुत बहुत नज़दीक हैं। और इस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम अपना फोकस मेंटेन करें, जो एक एनर्जी लेवल होता है उसको भी हम मेंटेन करें, अपनी मोटिवेशन, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट को किसी भी वजह से लो ना होने दें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है वी आर द वर्ल्ड. और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि इस वीक हो सकता है आप बहुत सारे लोगों से मिल रहे हैं, बहुत सारे लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी या तो रह रही है या फिर आप चाह रहे हैं। देखिए बहुत ही अगर हम लिटरल मीनिंग देखें वी आर द वर्ल्ड, तो कहीं टुगेदरनेस, कहीं एक बहुत ही कोऑपरेटिव सपोर्टिव एनर्जीज़ की भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहने की बात करता है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी या तो आपका नेटवर्क बढ़ रहा है या फिर आप बढ़ाना चाह रहे हैं, या फिर आउट ऑफ द कंट्री जो भी आपके कनेक्शंस हैं प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड या कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट भी हो सकता है, आप उनसे कनेक्ट कर रहे हैं या किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी या तो रह रही है या फिर आप प्लान कर रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, पॉसिबल नहीं होता है कि हम स्पेसिफिकली हर इंसान की सिचुएशन को बता पाएँ। कुछ के लिए वीज़ा से रिलेटेड बातचीत हो सकती है, कुछ के लिए आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई डील आप फाइनलाइज करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपने वर्क को ग्लोबल लेकर जाना चाह रहे हैं, आप इंटरनेशनल मार्केट एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं। तो फिर से देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है आप out of the country travel करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड कोई एक्टिविटी कोई चीज़ रह रही है। देखिए यहाँ पे वी आर द वर्ल्ड का कार्ड है, तो वर्ल्ड के लिटरल मीनिंग को अगेन अगर हम देखें तो आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी हो सकती है, और वी आर द वर्ल्ड के लिटरल मीनिंग को देखें तो हो सकता है कि बहुत सारे लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, एक सपोर्टिव एक कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं।
ऑल इन ऑल काफ़ी अच्छा प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड भी चीज़ें इस वीक अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मैच्योरिटी का कार्ड है। ये कार्ड एक नई बिगनिंग होने की या फिर से मैं कहूँगी चाहने की बात करता है और बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक लेवल पे ये बिगनिंग होती हुई दिख रही है। और फिर से कहूँगी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप कमिटमेंट किसी को दे रहे हैं, देना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी पर्सनल फ्रंट के लाइफ के एरिया में एक अगेन नई बिगनिंग या तो करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है, और ये नई बिगनिंग एक हैप्पीनेस, जॉय और कहीं फिर से मैं कहूँगी मटेरियलिस्टिक कंफर्ट या फिर मटेरियलिस्टिक रियलिस्टिक तरीके से ब्यूटीफुल एनर्जीज भी आप लोगों के लिए लाती हुई दिख रही है। तो ऑल इन ऑल फिर से अगर हम देखें तो दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें, साथ ही साथ प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच के होने की बात करता है। और ब्रॉडर लेवल के लिए इस वीक यही चीज़ें आपका फोकस रह रही हैं या फिर यही चीज़ों पे आप फोकस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फुल मून इन Libra का कार्ड है और इस कार्ड के हिसाब से गाइडेंस देखें तो जितना आप अपने फ़ायदे के बारे में सोच रहे हैं उतना ही बाकी लोगों के भी फ़ायदे के बारे में सोचेंगे या फिर एक बैलेंस आप मेंटेन करके रखेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप और बेहतर करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है इंटेंसिटी, और इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो जो एब्स्ट्रैक्ट सी इमेज है उसमें एरो बना हुआ है। एरो का मतलब बहुत ज़बरदस्त फोकस, बहुत ज़बरदस्त कंसंट्रेशन, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी विजुलाइज करें, कोई भी इंसान तीर कमान लगा रहा हो किसी भी चीज़ को, तो जब तक उस चीज़ पे फोकस नहीं करेगा वो उस चीज़ को नहीं टारगेट कर सकता है। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं, जहां पर आप जो भी चाहते हैं, जो भी आपका मकसद है, गोल है, उस पर बहुत ज़बरदस्त फोकस या तो कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं, और इन द प्रोसेस बहुत एक high energy levels, enthusiasm, excitement रह सकता है। और इन द प्रोसेस हो सकता है कि आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़े से जल्दबाजी कर रहे हैं। और देखिए जब भी, भी ऐसी एनर्जीज होती हैं तो साथ ही साथ हम एंग्शियस और रेस्टलेस तो हो ही जाते हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। और इस कार्ड के हिसाब से आप लोगों के लिए मैसेज देखें तो यही है कि इमीडिएट एक्शन किसी भी चीज़ को लेकर अगर करने की ज़रूरत हो तो ज़रूर लें, लेकिन जल्दबाजी ना करें, इम्पल्सिव ना हो।
और कैसे you know एक मॉडरेट एनर्जीज आप ला सकते हैं, कैसे अपने एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट को बैलेंस रख सकते हैं, उस पर ज़रूर फोकस करें, क्योंकि ओवर एंथुजियाज्म ओवर एक्साइटमेंट भी किसी चीज़ को लेकर रह सकता है। और जब भी, भी देखिए कोई भी चीज़ ओवर होती है तो फिर कहीं हमें परेशान करती है, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। ओवरऑल किसी लेवल पे किसी तरीके के चेंजेस भी इस वीक रह सकते हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए change of place, change of location, change of office, change of job या तो हो रहा है, या फिर आप चाह रहे हैं, या इसी से रिलेटेड आप फोकस कर रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। एंड I don't know मैंने मेंशन किया नहीं किया, चेंज ऑफ प्लेस भी ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरीके की भी चीज़ें कुछ जेमिनीज या फिर काफ़ी सारे जेमिनीज के लिए इस वीक रह सकती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड है, और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, इसमें जो भी फिगर हैं उनके चेहरे के ऊपर एक और चेहरा लगा हुआ है। और जब भी ये कार्ड आता है तो मुझे पुराने ज़माने का एक गाना याद आ जाता है, एक चेहरे पे कई चेहरे लगा लेते हैं लोग। शर्मिला टैगोर और राजेश खन्ना की मूवी थी दाग। तो देखिए कहीं इस कार्ड के मीनिंग को हम देखें, इस कार्ड को इंटरप्रेट करें, तो जो भी आप कर रहे हैं शायद आप क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, क्योंकि देखिए एक चेहरे के ऊपर दूसरा चेहरा मतलब रियल चेहरा नहीं दिख रहा है, तो आप रियलिटी को नहीं देख पा रहे हैं, आप कहीं you know एक सच से वाकिफ़ नहीं हो पा रहे हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, जो भी आप करें या फिर अगर बड़ा डिसीजन, बड़ी चॉइस आपको इस वीक लेनी है, तो अपने आप को सच से ज़रूर वाकिफ़ करें, रियलिटी को अच्छी तरीके से पहले समझें, जानें, उसके बाद ही एक्शन इनिशिएटिव लें। तो इस चीज़ का ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें और ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पे ना करें। बिल्कुल जैसे होता है ना कि सरफेस लेवल पे चीज़ों को देखकर, लोगों को देखकर ही उनके बारे में कोई एक इमेज, कोई एक परसेप्शन ना बना लें, क्योंकि बहुत सारे चांसेस हैं जो आपको दिख रहा है इस वीक या जो किसी भी चीज़ को आप समझ रहे हैं, आप इंटरप्रेट कर रहे हैं, वो रियल नहीं है, वो सच नहीं है, अंडरलाइन कुछ और मीनिंग है, या फिर जो भी आपको दिख रहा है उसके पीछे एक अलग स्टोरी है, उसके पीछे का जो सच है उसको आप नहीं देख पा रहे हैं। तो उसको जानना बहुत ज़रूरी है। अगेन एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले, कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेने से पहले। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वैक्सिंग क्रिसेंट मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है have faith in your dreams. तो जो भी आपके ड्रीम्स हैं, सपने हैं, उन पर फेथ रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत एक जनरल सा मैसेज है, क्योंकि जब तक आप बिलीव नहीं करेंगे अपने ड्रीम्स में तब तक आप उनको नहीं अचीव कर पाएंगे।
तो इस चीज़ का भी ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, rust and maroon आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है कंप्लीशन। और कंप्लीशन के लिटरल मीनिंग को अगर देखें तो किसी चीज़ के कंप्लीट होने की, किसी चीज़ के पूरे होने की, किसी चीज़ के क्लोज होने की बात करता है। और ब्रॉडर लेवल के लिए कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। यानी कि पीछे अगर किसी भी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे और आपको लग रहा था कि बस अब ये चीज़ कंप्लीट हो जाए, या फिर इस वीक आप एक्सपेक्ट कर रहे थे ये चीज़ कंप्लीट हो जाए, तो कहीं ऐसा ही इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए ये कंप्लीशन सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ, कुछ के लिए हो सकता है कि जिस भी टीम के साथ आप काम कर रहे थे उनके साथ आपका काम कंप्लीट हो गया। और देखिए ये कार्ड साथ ही साथ एंडिंग बिगनिंग की भी बात करता है, क्योंकि जब भी कोई चीज़ कंप्लीट होती है एक नई चीज़ तो शुरू होती ही होती है। तो साथ ही साथ फिर से मैं कहूँगी नई बिगनिंग, फ्रेश स्टार्ट भी किसी भी लेवल पे स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती है। और you know जब मैं कहती हूँ किसी भी लेवल पे रह सकती है, इसका मतलब ये हुआ कि नया थॉट आ सकता है काम करने के लिए, नया आइडिया आ सकता है, नए तरीके से आप काम करना चाह रहे हैं, नए बिलीफ सिस्टम आप क्रिएट करना चाह रहे हैं अपने वर्क फ्रंट में। तो अगेन किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती है। और किसी भी चीज़ पे अगर आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे तो वो कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है, या फिर कुछ चीज़ों को आप क्लोज कर करके नए दरवाजे अपने लिए खोलना चाह रहे हैं या फिर खोल रहे हैं। और ये वीकली रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ा कुछ हो रहा है या फिर बहुत बड़ी एंडिंग बिगनिंग हो रही है। बहुत छोटी मोटी सी भी एंडिंग बिगनिंग कैंसेरियंस आप लोगों के लिए स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पॉसिबिलिटीज़ का कार्ड है। और इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें एक ईगल आसमान में उड़ रही है। ईगल कहीं पावर, पोजीशन, अथॉरिटी को रिप्रेजेंट करती है और ईगल कहीं फार साइटेड विजन के लिए भी मानी जाती है। और कहीं पर्सनल फ्रंट में कुछ इसी तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। या तो you know जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है आप कहीं बहुत दूर अंदेशी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर फार साइटेड होके आप फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। लॉन्ग टर्म विजन आप रख रहे हैं या फिर लॉन्ग टर्म गोल्स आप बनाते हुए दिख रहे हैं। और कहीं पावर, पोजीशन, अथॉरिटी या तो आपको मिल रही है या फिर चाह रहे हैं, या फिर बहुत कॉन्फिडेंटली आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। देखिए ईगल आसमान में उड़ रही है तो कहीं ये ऊंचाइयों पे उड़ने की या फिर ऊंचाइयों को हासिल करने की भी बात करता है। तो या तो आपके पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को आप अचीव कर रहे हैं और आपको ऐसी एक फीलिंग हो रही है कि आपने बहुत कुछ पा लिया, या फिर जो भी इस वीक हो रहा है कहीं you know आपको ऐसे लग रहा है कि नियर फ्यूचर में जो भी चीज़ आप चाह रहे थे या फिर जिस भी चीज़ को लेकर आप बहुत पीछे फोकस कर रहे थे, किसी लेवल पे आप उसको पा लेंगे, आपको सक्सेस मिलेगा, आपको अचीवमेंट मिलेगा। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड काफ़ी पॉजिटिव हैं और ये वीक कार्ड्स के हिसाब से काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन सेजिटेरियस का कार्ड है। ये कार्ड कहता है luck is on your side. तो क्या बात है कैंसेरियंस, किस्मत अगर साथ दे रही हो, डेस्टिनी फेवर कर रही हो तो किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। क्योंकि देखिए ऐसे में छोटे-मोटे चैलेंजेस, मसले होते हैं तो बहुत आसानी से हम निकल जाते हैं, और जब चीज़ें अच्छी हो रही होती हैं तो फिर तो वारे न्यारे होते हैं। अब देखिए ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कुछ की बात मैं नहीं कर रही हूँ, छोटी-मोटी चीज़ें वीकली रीडिंग ज़्यादा रिप्रेजेंट करती हैं, तो कहीं छोटी-मोटी चीज़ों को ही लेकर एक सक्सेस, एक अचीवमेंट मिलता हुआ दिख रहा है, फ्रेश स्टार्ट रहती हुई दिख रही है। इक्का दुक्का लोगों के लिए कोई बड़ी चीज़ भी रह सकती है। और फिर से मैं कहूँगी ब्रॉडर लेवल के लिए किस्मत आपका साथ दे रही है, लक आपको फेवर कर रहा है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of yellow, all shades of orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लेजीनेस। और यहाँ पे देखिए लेजीनेस का मतलब गंदा वाला आलस नहीं है, यहाँ पे लेजीनेस का मतलब रिलैक्स करना है, जो भी हो रहा है उसको एंजॉय करना है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए ये card eating, drinking, merry making की बात करता है और चीज़ों को एंजॉय करने की बात करता है, क्योंकि इस वीक ये आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि कोई इवेंट हो रहा है या फिर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ एक इमोशनल कनेक्शन आपका बन रहा है, या फिर आप डिनर पे जा रहे हैं, कॉफ़ी पे जा रहे हैं, ईटिंग ड्रिंकिंग हो रही है। और कभी-कभी देखिए मीटिंग्स होती हैं तो भी साथ ही साथ इस तरीके की एक एक्टिविटीज़ होती हैं, तो कुछ ऐसा आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकता है। और ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो जो भी प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है उसको आप इंजॉय कर रहे हैं, और हम ये भी कह सकते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ रहा और बिना एफर्ट करे आपको आउटकम मिल रहा है, रिजल्ट मिल रहा है। और फिर से मैं कहूँगी आप काफ़ी हैप्पी रहते हुए दिख रहे हैं, खुश रहते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द फूल का कार्ड है। और देखिए द फूल के दो मीनिंग होते हैं। एक तो बहुत ही केयर फ्री एनर्जीज, जहाँ पे बिंदास होके चीज़ों को कर रहे हैं और किसी भी चीज़ को लेकर फिक्र नहीं है, चिंता नहीं है, जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही लेते जा रहे हैं। और दूसरा इसका मतलब होता है थोड़ा सा इन द प्रोसेस केयरलेस हो रहे हैं, थोड़े से इमेच्योर हो रहे हैं। तो देखिए दोनों ही तरीके की एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं और कार्ड के हिसाब से आप लोगों के लिए यही गाइडेंस होगी कि आप केयर फ्री रहें, एक मस्त मौला मलंग वाली एनर्जीज रखें, बहुत ज़्यादा फिक्र किसी चीज़ को लेकर ना करें, बहुत फ्यूचर की प्लानिंग ना करें, बहुत पास्ट के बारे में ना सोचें। और हो सकता है कि बहुत सारे लियोस की ऐसी एनर्जीज रह रही हैं, लेकिन इन द प्रोसेस अगर आपको लगे कि केयरलेस हो रहे हैं, थोड़े से इमेच्योर हो रहे हैं, तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। अदरवाइज देखिए the fool is a positive card और एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज फूल का कार्ड देता है कि जो भी चीज़ हम चाहते हैं, जो भी हमारा मकसद है, उसको लेकर लीप ऑफ फेथ हम ज़रूर लें। हम यूनिवर्स पे जिन भी गॉड को ट्रस्ट करते हैं उन पे पूरा विश्वास रखते हुए, सरेंडर करते हुए जो भी चाहते हैं उसके लिए आगे बढ़ें। लेकिन फिर से मैं कहूँगी साथ ही साथ थोड़ा सा एक you know careless ना हो आप, इसका ज़रूर ख्याल रखें। क्योंकि देखिए रिस्क हम लोग लेते ही हैं, हमें लेना ही पड़ता है, लेकिन एक अनकैलकुलेटेड रिस्क या फिर बिना सोचे समझे वाला रिस्क जब हम लेते हैं तो फिर परेशान होते हैं। बस इसका ख्याल रखें आप। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वेनिंग मून, वैक्सिंग मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है the energy is gaining momentum. तो जो भी आप चाह रहे हैं कहीं चीज़ें उसकी तरफ पॉजिटिवली मूव करती हुई दिख रही हैं और कहीं एक इंक्रीज, पॉजिटिव इंक्रीज आपके पर्सनल या प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। तो ओवरऑल ये वीक ठीक ठाक या फिर बढ़िया रहता हुआ दिख रहा है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Virgos आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है बियॉन्ड इल्यूजन और ये कार्ड दो बातें कहता है। सबसे पहली चीज़ स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में अगर किसी भी चीज़ को लेकर किसी भी तरीके का भ्रम आपको था, एक इल्यूजनरी एनर्जीज में आप रह रहे थे जहाँ पे क्लैरिटी नहीं थी, चीज़ों को लेकर आप अच्छी तरीके से समझ नहीं पा रहे थे, तो इस वीक कहीं उसी भ्रम के बियॉन्ड जाते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आपका भ्रम टूट रहा है, एक क्लैरिटी आ रही है। और जब भी, भी किसी भी चीज़ को लेकर क्लैरिटी आती है, बेटर अंडरस्टैंडिंग हमें होती है और हम बेटर तरीके से चीज़ों को डील कर पाते हैं और अचीव भी कर पाते हैं। तो देखिए एक ये सिनेरियो आपके लिए रह सकता है और कुछ के लिए हो सकता है कि जितना आपने एक्सपेक्ट किया था, जितनी आपकी उम्मीद थी इस वीक, जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है उससे कहीं बियॉन्ड आपको मिलता हुआ दिख रहा है, उससे कहीं ज़्यादा आपके लिए होता हुआ दिख रहा है और कहीं ये पॉजिटिव तरीके से ही रहता हुआ दिख रहा है। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो इन दोनों में से कोई भी एक सिचुएशन, कोई भी एक सिनेरियो आपके लिए रह सकता है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थंडरबोल्ट का कार्ड है और ये कार्ड कहीं उथल-पुथल होने की बात करता है, किसी चीज़ के टूटने की, बिखरने की, किसी चीज़ में से सडनली बाहर निकलने की या फिर सडन चेंजेस की भी बात करता है। और पर्सनल फ्रंट में कुछ ऐसा ही इस वीक आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन थंडरबोल्ट का कार्ड कहीं बहुत ही प्लीजिंग या फिर पीसफुल एनर्जीज़ की बात नहीं करता है, कहीं एंग्शियस एनर्जीज़ की बात करता है, रेस्टलेसनेस भी रहने की बात करता है। अब देखिए इन्हीं सब चीज़ों को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना है, क्योंकि ये आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और अदरवाइज ऑल्सो वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, यानी कि छोटी मोटी एक रेस्टलेसनेस, एंग्जाइटी या फिर not very peaceful and not very comforting energies इस वीक रह सकती हैं। और अगर आप थोड़ा सा भी पॉज करके इस चीज़ को समझें तो this is part and parcel of life. और जब भी, भी ऐसी एनर्जीज हम महसूस कर रहे हैं, कैसे हम अपने आप को बेटर फील करा सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं जिससे कि इन्हीं एनर्जीज़ को हम अपने ऊपर हावी ना होने दें, इस पे जब हम फोकस करते हैं, एक बेटर एनर्जीज हमारी लाइफ में आती हैं, बेटर तरीके से चीज़ों को डील कर पाते हैं। क्योंकि देखिए एक्सटर्नल फ्रंट में जो भी हो रहा है, अगर हम उसको अपने ऊपर ओवर पावर होने दें, उसको अपने माइंड में बहुत बड़ा बनाएं और बहुत ज़्यादा जो ठीक नहीं हो रहा है उस पर फोकस करें, तो अगर हम 50% एंग्शियस हो रहे हैं, हमारी एंग्जाइटी 50 से लेकर 80 हो जाती है, 90 हो जाती है। और जब हम थोड़ा सा पीसफुली कामली चीज़ों को डील करते हैं तो अगर 50% एंग्जाइटी है तो वो 30 हो जाती है, 20 हो जाती है। तो जो भी एनर्जीज़ आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रह रही हैं, जो कि इतनी कंफर्टेबल नहीं हैं, उनको आप बड़ा करेंगे या फिर कम करेंगे, ये आपके ऊपर डिटरमिन करेगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए बैल्समिक मून का कार्ड है। ये कार्ड कहता है टाइम फॉर हीलिंग। तो इस वीक कहीं किसी लेवल पे हीलिंग की ज़रूरत रह सकती है, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि हीलिंग करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर ऐसा आप महसूस कर रहे हैं तो प्लीज़ इसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें, क्योंकि यहाँ पे अ टाइम फॉर हीलिंग का कार्ड यही मैसेज दे रहा है, यही आपको इंडिकेशन दे रहा है।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of blue, indigo आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है अलोननेस और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं या फिर चाह रहे हैं, या ये भी हो सकता है कि बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा बैक स्टेप ले रहे हैं, थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सब लिब्रास के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन ये कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले, या फिर लिटरली you know कुछ के लिए हो सकता है रिसर्च कर रहे हैं, बहुत चीज़ों के डीप में जा रहे हैं, एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रह रहे हैं और टाइम टू टाइम थोड़ा सा विड्रॉ करना, एक बैक स्टेप लेके चीज़ों को अच्छे से समझना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए जब हम तीर कमान भी किसी भी चीज़ के लिए लगाते हैं तो पहले तीर को पीछे खींचते हैं और फिर वो आगे की तरफ बहुत स्पीड से जाता है। तो इसी तरीके से फिर से कहूँगी एक बैक स्टेप लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन जब भी, भी हम टू मच टाइम स्पेंड कर देते हैं चीज़ों को समझने में या फिर एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में, तो कहीं हम इसी एनर्जी में और डीप चले जाते हैं और फिर कहीं हम अपने गोल से भटक जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस कार्ड का मैसेज आपके लिए यही है कि थोड़ा सा आप चीज़ों को अच्छे से ज़रूर समझें, डीप में ज़रूर जाएं, लेकिन इतना भी डीप में ना जाएं कि आप कंफ्यूज हो जाएं। एंड अदरवाइज देखिए this is a neutral card. ये कार्ड ना तो कहता है कि कुछ बहुत ग्रेट हो रहा है और ना ही किसी चीज़ के गलत होने की बात करता है। बहुत ही न्यूट्रल सी एनर्जीज इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट चीज़ों को लेकर नहीं रह रहा है। थोड़ा सा हो सकता है कि आप लो एनर्जीज में रह रहे हैं। Low energies is actually not the right word, एक मिसिंग सी एनर्जीज रह रही हैं। एक फिर से कहूँगी बहुत मोटिवेटेड हो सकता है आप अपने गोल के लिए नहीं रह रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा ही डीप आप चीज़ों में जा रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए रीबर्थ का कार्ड है और रीबर्थ के लिटरल मीनिंग को देखें तो फिर से किसी चीज़ के शुरू होने की बात करता है, नए सिरे से चीज़ों के फिर से मैं कहूँगी स्टार्ट होने की बात करता है। और ब्रॉडर लेवल के लिए पर्सनल फ्रंट में कुछ ऐसी ही एनर्जीज हैं और हम दूसरे तरीके से अगर इसको कहें तो एंडिंग बिगनिंग ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। और ये जनरल रीडिंग है तो सब लिब्रास के लिए एंडिंग बिगनिंग डिफर करेगी। कुछ के लिए बहुत ही छोटी मोटी एंडिंग बिगनिंग हो सकती है, जैसे कि किसी चीज़ को लेकर आप बहुत सोच रहे थे, परेशान हो रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग सकता है बस बहुत हो गया, अब ये थॉट प्रोसेस की वजह से खुद को नहीं परेशान करना, इसको यहीं पर ही एंड कर दो। कुछ के लिए कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है जिसकी वजह से कुछ इश्यूज आपकी लाइफ में हो रहे थे और आपको लग रहा है कि बस इस बिलीफ सिस्टम के हिसाब से आगे नहीं चलना। कुछ के लिए देखिए कोई काम आप कर रहे थे उसको एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए रिलेशनशिप में हो सकता है एंडिंग बिगनिंग हो रही है। अब देखिए किसी भी लेवल पे हो सकती है, बहुत ही छोटी मोटी भी रह सकती है। जैसे कि अगर आर्ग्यूमेंट हो रहा था पीछे तो इस वीक आप सोच सकते हैं कि भाई छोड़ो आर्ग्यूमेंट को ना, ठीक ठाक करते हैं, फ्रेश तरीके से चीज़ों को शुरू करते हैं, ख़त्म करते हैं लड़ाई को। तो देखिए लड़ाई ख़त्म करना भी एंडिंग है और नए सिरे से रिकन्सिलिएशन करके आगे बढ़ना एक नई बिगनिंग है। तो यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल बताया है और ये बहुत ही पॉजिटिव बिगनिंग मैंने आपको बताई है। ये फिर से मैं कहूँगी जनरल रीडिंग है, सबके लिए एंडिंग बिगनिंग डिफर करेगी और एंडिंग बिगनिंग बहुत आसान नहीं रहती हुई दिख रही है, यानी कि किसी लेवल पे एक डिस्कम्फर्ट भी रह सकता है क्योंकि ओशो में ये ग्रे कलर का कार्ड है। बट देखिए जब तक हम चीज़ों को पॉजिटिवली डील कर रहे होते हैं और पॉजिटिव जो एक नई बिगनिंग हो रही होती है उसके ऊपर फोकस कर रहे होते हैं, तब तक अगर हमें डिस्कम्फर्ट भी हो रहा होता है तो वो ज़्यादा परेशान नहीं करता है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी पर्सनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग रह रही है और इस कार्ड का आपके लिए मैसेज भी यही है कि जो भी चीज़ें सर्व नहीं कर रही हैं, आपको किसी भी तरीके से परेशान कर रही हैं, जितनी जल्दी आप उनको let go करेंगे, आप नई चीज़ों को welcome करेंगे, उतनी ही जल्दी आप अपनी लाइफ में चीज़ों को आसान करेंगे। तो इस चीज़ का भी ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए फुल मून इन Gemini का कार्ड है और ये कार्ड कहता है the answers you need are coming. तो कुछ सवाल अगर आपके मन में चल रहे हैं जो कि आपको परेशान कर रहे हैं, और अगर परेशान नहीं भी कर रहे हैं, आप, आपको उनके जवाब नहीं मिल रहे हैं और आपके मन में बहुत ही क्यूरियोसिटी हो रही है, तो बहुत ही क्लियरली इस कार्ड का मैसेज आपके लिए है the answers you need are coming. और कभी-कभी क्या होता है ना, कॉन्शियस लेवल पे हमें इस चीज़ की अवेयरनेस ही नहीं होती कि कुछ सवालों के जवाब हम ढूंढ रहे हैं, चाह रहे हैं, लेकिन जिस भी चीज़ को जानने की ज़रूरत है वो इस वीक आप ज़रूर जानेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द रिबेल। और देखिए यहाँ पे द रिबेल का लिटरल मीनिंग अगर हम देखें तो किसी चीज़ के लिए विद्रोह करना या फिर किसी चीज़ के अगेंस्ट जाना। और इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में मैं ये नहीं कहूँगी कि एक रिबेलियस सी एनर्जीज हैं, बट येस you know आप अपने लिए स्टैंड्स बहुत स्ट्रांगली लेते हुए दिख रहे हैं। किसी भी चीज़ पे अगर आपका फेथ है, आपको विश्वास है, तो आप सबमिसिव होके कहीं बहुत ज़्यादा you know अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को या फिर अपने एक्शंस को सप्रेस नहीं करते हुए दिख रहे हैं। अगर जिस भी चीज़ में फिर से मैं कहूँगी आपको विश्वास है, उसके लिए आपको लोगों के अगेंस्ट भी जाना पड़े या फिर you know आपको अगेंस्ट द टाइड भी जाना पड़े, तो इस वीक आप रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। तो ब्रॉडर लेवल के लिए द रिबेल का मतलब होता है कि आप बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। इन द प्रोसेस कुछ लिमिटेशंस, कुछ रिस्ट्रिक्शंस को भी अगर आपको पार करना पड़े, तोड़ना पड़े, तो उसको भी आप तोड़ते हुए दिख रहे हैं। The rebel is a very very powerful card in tarot और कहीं कुछ ऐसा ही आपके प्रोफेशनल फ्रंट में भी होता हुआ दिख रहा है। पावर, पोजीशन, अथॉरिटी या तो आपको मिल रही है या फिर आप चाह रहे हैं। और ब्रॉडर लेवल के लिए मैंने आपको बताया ही, आप अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए आउट ऑफ द टाइड या फिर सॉरी अगेंस्ट द टाइड या फिर you know against everything action initiatives लेते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द बर्डन का कार्ड है और इसके लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी भी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक स्ट्रेस, एक बर्डन आप इस वीक महसूस कर सकते हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कहीं you know कुछ के लिए रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, कुछ के लिए ट्रैवल से रिलेटेड हो सकता है, कुछ के लिए बच्चों से रिलेटेड हो सकता है। तो देखिए कोई भी रीज़न हो सकता है, लेकिन बहुत पीसफुल एनर्जीज नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी आपके एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा है उसको लेकर थोड़ा सा पॉज करके अगर आप अपनी सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करेंगे तो आप रियलाइज़ करेंगे कि जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा है उसको लेकर आपकी सेल्फ टॉक बहुत नेगेटिव रह रही है। और जैसे ही आप इस सेल्फ टॉक को पॉजिटिव करेंगे, सॉरी, जैसे ही आप अपनी इस सेल्फ टॉक को पॉजिटिव करेंगे तो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं उनके लिए एक्सेप्टेंस लेकर आएंगे और अपने आप को बोलेंगे कि जो भी हो रहा है ना ये आपकी भलाई के लिए हो रहा है, शायद आप इस वीक नहीं देख पा रहे हैं, universe has a bigger and a better plan for you. आप अपनी एनर्जीज में एक शिफ्ट लेकर आएंगे, आप बेहतर फील करेंगे और जब हम बेहतर फील करते हैं तो बेहतर एनर्जीज यूनिवर्स से अट्रैक्ट करते हैं और कहीं उस वीक को भी हम बेहतर करते हैं। तो थोड़ा सा इस चीज़ का ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है न्यू स्टार्ट इज़ कमिंग। तो देखिए मैंने आपको इसी तरीके की बात अभी बोली थी और यहाँ पे ये कार्ड भी आपको इसी चीज़ की एश्योरेंस दे रहा है कि नई ब्यूटीफुल बिगनिंग आपकी लाइफ में होने वाली है। तो जो भी चीज़ आपको पर्सनल फ्रंट में स्पेसिफिकली प्रेशर दे रही है या फिर एक स्ट्रेस क्रिएट कर रही है, आप उसको ज़्यादा एनर्जी ना दें, आप उस पर ज़्यादा फोकस ना करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कार्ड है Taurus और इस कार्ड के हिसाब से इस week all shades of green आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए सजिटेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है प्लेफुलनेस और ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। सबसे पहली कि इस वीक हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ ऐसा हो रहा है जिसको आप बहुत इंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि देखिए प्लेफुलनेस कहीं फन, मज़ा, मस्ती वाली एनर्जीज़ की बात करता है और कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़े से केयर फ्री हो रहे हैं, इन द प्रोसेस केयरलेस हो रहे हैं, चीज़ों को बहुत कैजुअली ले रहे हैं, बहुत फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। और देखिए अगर पहला वाला सिनेरियो है जहाँ पे कुछ टाइम के लिए आप एक फ़न, मज़ा, मस्ती अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं, आप चीज़ों को एंजॉय कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर सेकंड वाला सिनेरियो है जहाँ पे आप चीज़ों को कैजुअली ले रहे हैं, फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और देखिए मैं आपको ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आप लाइफ को लेके या चीज़ों को लेके सीरियस हों, बट एक बैलेंस हमें ज़रूर रखना चाहिए। हमें अपने गोल मकसद को लेकर अलर्ट, अटेंटिव रहना चाहिए, उस पर फोकस ज़रूर रखना चाहिए और जो भी रिक्वायर्ड एक्शन इनिशिएटिव्स होते हैं वो मैच्योरिटी के साथ हमें लेने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इस वीक एक इमेच्योर एनर्जीज भी आपकी रह सकती हैं और अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस अगर आप ले रहे हैं तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से या फिर जिनको आप ट्रस्ट करते हैं उनसे ज़रूर डिस्कस कर लें, क्योंकि देखिए थोड़े से केयर फ्री होते हुए दिख रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी in the process careless, immature भी आप रह सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल आपने इस वीक से सजिटेरियस ज़रूर रखना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए साइलेंस का कार्ड है और ये कार्ड देखिए एकदम से मन के शांत होने की बात करता है। अब अगर हम अदरवाइज देखें तो हमारा मन कभी भी शांत नहीं होता है, कुछ ना कुछ इस माइंड में चलता ही रहता है। लेकिन जब हम सिचुएशन या फिर मैं कहूँगी पास्ट सिचुएशन, पास्ट सर्कमस्टांसेस से कंपेयर करें तो उस हिसाब से हो सकता है कि पीछे जितना आप परेशान हो रहे थे या फिर एक अनरेस्ट अगर था या एंग्शियस एनर्जीज थी या किसी भी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो रहे थे, तो इस वीक एक बहुत ही कामिंग, एक बहुत ही रिलैक्सिंग एनर्जीज रह सकती हैं। उस पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर पास्ट के कंपैरिजन के हिसाब से, जहाँ पे जैसे कि मैंने अभी आपको बताया आप थोड़ा अगर परेशान हो रहे थे तो इस वीक एक रिलैक्सेशन आप महसूस कर सकते हैं, एक पॉजिटिविटी आती हुई दिख रही है। अगर पीछे आपको डायरेक्शन नहीं मिल रहा था या फिर डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि आप क्या डायरेक्शन लें, तो इस वीक एक डायरेक्शन भी आपको मिलती हुई दिख रही है। ऑल इन ऑल ये कार्ड बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज़ की बात करता है और यही पॉजिटिव पॉजिटिविटी कहीं आप अपने पर्सनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर अदरवाइज़ महसूस कर रहे हैं और इस हिसाब से पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, मैं ये नहीं कह रही कि प्रोफेशनल फ्रंट में कोई इशू है, क्योंकि प्लेफुलनेस का कार्ड किसी भी इशू, किसी भी मसले की बात नहीं करता है, हमारे एटीट्यूड की बात करता है चीज़ों को लेकर। और मैंने आपको बहुत क्लियरली बताया ही कि अगर आप इमेच्योर एनर्जीज पाएँ या केयरलेसनेस पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, अदरवाइज़ प्रोफेशनल फ्रंट भी ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए न्यू मून इन एक्वेरियस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है bring love into the situation. तो जो भी काम आप करें बहुत ही कंपैशनेटली, बहुत ही लविंगली करें, इरिटेट ना हो, फ्रस्ट्रेट ना हो। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था सजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखिए कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पास्ट लाइव्स और ये कार्ड एक कन्फ्यूजन की बात करता है, इनसिक्योरिटीज़ की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना because this is part and parcel of life. और ये वीकली रीडिंग है तो वीकली रीडिंग में कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है, छोटी मोटी कन्फ्यूजन, इनसिक्योरिटी या फिर you know होता है ना कभी कभी हमें समझ में ही नहीं आता कि हम इस चीज़ के लिए क्या एक्शन लें, क्या इनिशिएटिव लें, एक बहुत ब्लैंक सी एनर्जीज हमें महसूस होती हैं। तो कहीं ऐसा सा इस वीक रह सकता है। और ऐसे में देखिए जो भी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर जो भी कन्फ्यूजन आपके माइंड में रह रही है, इनसिक्योरिटीज़ रह रहे हैं या फिर for that matter of fact fears रह रहे हैं, उनको जितनी आप एनर्जी देते हैं वो उतना ही आपके ऊपर हावी होते हैं और आपको लगता है कि भाई आप इस सिचुएशन में कुछ कर ही नहीं सकते हैं, लेकिन एक्चुअली हमारा ही इन एनर्जीज़ पे बहुत ज़्यादा फोकस चीज़ों को ख़राब कर रहा होता है। तो फिर से मैं कहूँगी कि जब भी भी ऐसी एनर्जीज़ हों, कैसे हम एक क्लैरिटी ला सकते हैं उस पर अगर हम फोकस करें, हम अपनी सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करें, जो भी नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं उनको रिकॉल, कैंसिल, डिलीट कह के पॉजिटिव थॉट उनकी जगह पे क्रिएट करें, एक पॉजिटिविटी कैसे हम ला सकते हैं उस पर फोकस करें, तो इन्हीं एनर्जीज़ को हम बहुत ज़्यादा कम कर देते हैं। यानी कि अगर 50%, 60% एक कन्फ्यूजन है, आप इन एनर्जीज़ पे फोकस करेंगे तो ये कन्फ्यूजन, ये इनसिक्योरिटी 80-90% हो जाएगी। और आप थोड़ा सा, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, अपनी सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करेंगे, कहीं you know negative thoughts को पॉजिटिव थॉट्स में रिप्लेस करेंगे, तो आप देखेंगे कि अगर 50% कन्फ्यूजन है तो वो धीरे धीरे कम होके 40, 30, 20 रह रही है। अब देखिए ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है उसको आप बड़ा करते हैं या फिर आप कम करते हैं। I know कुछ चीज़ें होती हैं उनको हम जो भी करें नहीं बदल सकते हैं, तो उस सिनेरियो में भी परेशान होने से तो सिचुएशन हल होगी नहीं, परेशान होने से तो कुछ भी आपकी लाइफ में ठीक होगा नहीं। तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप परेशान ना हो, no matter what is happening at the external front, ये टेम्प्रेरी होता है, या फिर मैं कहूँगी जो भी इशू प्रॉब्लम होता है वो टेम्प्रेरी होता है, कभी ना कभी तो वो निकलता ही निकलता है। रात जितनी भी लंबी काली हो सुबह ज़रूर होती है, और जब आप इस चीज़ को अपने माइंड में कहेंगे तो काफ़ी बेटर आप फील करेंगे और बेटर एनर्जीज फिर यूनिवर्स से आप अट्रैक्ट करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए न्यू विजन का कार्ड है। इसके लिटरल मीनिंग को देखें तो हो सकता है कि नए तरीके से आप चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, नए तरीके से आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि जिस तरीके से पीछे आप चीज़ों को देख रहे थे, परसीव कर रहे थे, उससे आपको कुछ क्लैरिटी नहीं मिली, या फिर उससे आपके जो भी इशू थे वो हल नहीं हुए, या जो आप चाहते थे उसको नहीं अचीव कर पाए। और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ा सा ना एंगल बदल कर देखते हैं। When I से एंगल बदल कर देखते हैं मतलब चीज़ों को देखने का नज़रिया बदलते हैं, उनको डिफरेंट तरीके से परसीव करके देखते हैं। और देखिए अगर ऐसी एनर्जीज़ में आप हैं तो मैं आपको यही कहूँगी आप राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं, क्योंकि जब भी भी हम नज़ारा नहीं बदल पाएँ हमें थोड़ा सा अपना नज़रिया ज़रूर बदल लेना चाहिए। और ऐसा करते हैं तो चीज़ों को बेटर तरीके से डील कर पाते हैं, क्योंकि फिर एक ही चीज़ को डील करने के हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, बहुत सारी चीज़ें आती हैं और बेटर अंडरस्टैंडिंग आती है और हम बेटर भी फील करते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी लेवल पे छोटे मोटे कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स आप कर रहे हैं और ओवरऑल के लिए कहीं you know एक फिर से मैं कहूँगी जैसे बंद लिफाफे को जब हम खोलते हैं तो एक एक्सपेंशन होता है, एक हम एक्सप्लोर करते हैं चीज़ों को, तो वैसा सा आपके लिए पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन Leo का कार्ड है और ये कार्ड कहता है confidence is your key to success. तो देखिए जो भी करें ना कॉन्फिडेंटली करें। कितनी बारी होता है हमें सब कुछ आता होता है, हमें सब कुछ पता होता है और हम कॉन्फिडेंटली चीज़ों को नहीं कह पाते हैं, नहीं कर पाते हैं और उसी में ही हम मात खा जाते हैं। और कितनी बारी लोगों को इतना आता भी नहीं होता है, पता भी नहीं होता है, लेकिन इतना ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस होता है कि वही चीज़ उनको सक्सेस दिला देता है। तो यहाँ पे देखिए confidence is your key to success, ये इस वीक के लिए आप लोगों के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है। वैसे तो हमें हमेशा ही इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखिए कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द माइजर। अब देखिए द माइजर के लिटरल मीनिंग को देखें तो कंजूस होता है, और अगर ब्रॉडर लेवल के लिए इस कार्ड के हिसाब से आपके प्रोफेशनल फ्रंट की रीडिंग करें तो थोड़े से आप कंजूस होते हुए दिख रहे हैं। अब ये जनरल रीडिंग है, ये कंजूसी, ये माइजर वाली एनर्जी सबके लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी आइडिया को लेकर, किसी थॉट प्रोसेस, किसी बिलीफ सिस्टम को लेकर आप थोड़े से कंजूस हो रहे हैं, यानी कि बहुत टाइटली उसको पकड़ कर बैठे हुए हैं, आप किसी के साथ शेयर नहीं करना चाह रहे हैं अपने आइडियाज़ को, अपने माइंड में जो भी चीज़ें चल रही हैं उनको। और कहीं देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि मनी, पैसा आप खर्चा नहीं करना चाह रहे हैं, किसी भी चीज़ पे इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। ये इन्वेस्टमेंट भी सब एक्वेरियस के लिए डिफर करेगी, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए यस, ये कार्ड किसी भी चीज़ पे इन्वेस्टमेंट भी करने की बात करता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपके माइंड में एक सोच चल रही है, इसी से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है। और ओवरऑल के लिए देखिए किसी चीज़ को बहुत टाइटली आप पकड़ कर बैठे हुए हैं। अब फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए जैसे कि अभी मैंने आपको बताया आइडिया हो सकता है, थॉट प्रोसेस हो सकता है, और कुछ के लिए काम करने का तरीका हो सकता है, कुछ के लिए किसी कुलीग की बात हो सकती है, और कुछ के लिए देखिए अगेन मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है। थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड भी इस वीक आप चीज़ों को लेकर रह सकते हैं। तो देखिए this is not a negative card, ये एक न्यूट्रल कार्ड है। और कहीं देखिए अगर आप सेविंग्स कर रहे हैं, आप अच्छी चीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उस हिसाब से पॉजिटिव है। तो कहीं दोनों ही एनर्जीज हैं, या तो न्यूट्रल या फिर positive, but yes for sure negative energies नहीं है। बट एक चीज़ मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगी कि अगर बहुत टाइटली किसी चीज़ को पकड़ रहे हैं आप, रिजिड हो रहे हैं, फिक्सेटेड हो रहे हैं, उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए इस वीक आप नहीं इस चीज़ को रियलाइज़ कर पाएंगे, लेकिन इन्हीं एनर्जीज़ की वजह से आगे चल के आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए हीलिंग का कार्ड है और वाटर साइन है ये, तो कहीं इमोशनल होने की बात करता है, चीज़ों को लेकर सेंटिमेंटल होने की बात करता है और लिटरली कुछ के लिए हो सकता है कि एक हीलिंग आप चाह रहे हैं, आप कर रहे हैं, पीछे हो सकता है कोई बात आपको हर्ट करी, कोई चीज़ आपको बुरी लगी, आप थोड़ा सा परेशान हुए और जो भी रहा हो या फिर ना भी रहा हो, इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई एक रिलैक्सिंग सी, पीसफुल सी एनर्जीज होनी चाहिए। कुछ के लिए लिटरली you know अगर हर्ट हुई कोई बात तो उसी से रिलेटेड आप हीलिंग कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। तो देखिए this is a positive card. And कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि रिलेशनशिप्स पे फोकस कर रहे हैं, कुछ के लिए खास कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए रोमांटिक रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए ओवरऑल रिलेशनशिप्स हो सकते हैं। आप अपना लव अपने लव्ड वंस को एक्सप्रेस कर रहे हैं या फिर किसी खास इंसान को एक्सप्रेस कर रहे हैं, या फिर कोई खास इंसान अपना लव आपको एक्सप्रेस कर रहे हैं, या फिर लव्ड वंस आपके लिए बहुत एक्सप्रेसिव हो रहे हैं, स्पेशली लव से रिलेटेड, फीलिंग से रिलेटेड। तो फिर से मैं कहूँगी कि इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स, ये चीज़ें ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं और कहीं पॉजिटिव एनर्जीज ही आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन Taurus का कार्ड है और ये कार्ड कहता है प्रॉस्पेरिटी लाइज अहेड। तो जो भी आप अभी कर रहे हैं उसके लिए एक प्रॉस्परस आउटकम नियर फ्यूचर में आपको मिल सकता है, या फिर you know इस वीक जो भी हो रहा है आपको इस चीज़ को लेकर एक बहुत कॉन्फिडेंस आ रहा है कि यस you know आप अपने गोल मकसद को अचीव कर लेंगे। वो प्रॉस्पेरिटी जो आप चाहते हैं वो आपको बहुत जल्दी मिलने वाली है। और अगर ऐसा नहीं भी आप महसूस कर रहे हैं, ये कार्ड आपको कह रहा है प्रॉस्पेरिटी लाइज अहेड, जो भी कर रहे हैं उसके पॉजिटिव आउटकम आपको ज़रूर मिलेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए चिरियन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द आउटसाइडर और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले आपको परेशान कर सकते हैं। देखिए ये माइनर आरकाना का कार्ड है और ये वीकली रीडिंग है, तो मैं आपको इतनी एश्योरेंस ज़रूर दे सकती हूँ कि बड़ी कोई चीज़ नहीं होगी, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, लेकिन फिर से कहूँगी छोटे मोटे इश्यूज़ आपको थोड़ा सा बॉदर कर सकते हैं। और ये ज़िंदगी है, छोटे मोटे इश्यूज़ होना तो पार्ट एंड पार्सल है लाइफ का, तो इस चीज़ को सुन के आप परेशान ना हों। इस वीक से आप बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस ना रखें।
क्योंकि at the end of the day हमें सबसे ज़्यादा जो चीज़ हर्ट करती है वो हमारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं। और देखिए ये इश्यूज़, ये मसले सबके लिए डिफ़र करेंगे। कुछ के लिए मनी, पैसे से रिलेटेड हो सकता है, आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं या फिर कोई परचेज़ करना चाह रहे हैं और आपको लग रहा है कि भाई उतना आपका बजट नहीं है, ये चीज़ किसी लेवल पे आपको बॉदर कर रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं से पेमेंट आनी थी वो डिले हो गई या फिर उतना प्रॉफिट आपको नहीं हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई ख़ास इंसान आपके प्रोफेशनल फ्रंट में है जो आपको अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं एक रिजेक्शन आपको मिल रहा है, एक बहुत वेलकमिंग वाली एनर्जी जो भी आप चाहते हैं उसके लिए नहीं रहती हुई दिख रही है। और फिर से मैं कहूँगी छोटे मोटी ही चीज़ें रह रही हैं, तो इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। बस खुद को ये कहना है कि इस वीक ना बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस मत रखो, ये वीक निकल जाएगा। इस वीक हो सकता है कि वो काम उस तरीके से ना हो जो आप चाह रहे हैं और नेक्स्ट वीक उनके होने के काफ़ी सारे चांसेस हैं। तो देखिए जब ऐसा आप खुद को कहेंगे तो बियॉन्ड द पॉइंट आप परेशान नहीं होंगे, इस वीक की एनर्जीज़ को भी आप बेहतर करेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए द सोर्स का कार्ड है और देखिए ये कार्ड बहुत ज़बरदस्त एक एनर्जी, बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म, मोटिवेशन की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। और ये कार्ड कहीं साथ ही साथ नई बिगनिंग भी होने की, चाहने की या करने की बात करता है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, फिर से कहूँगी सब पाइसेस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए देखिए रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, कोई नई बिगनिंग है, कुछ के लिए जगह से रिलेटेड हो सकता है, कोई नई बिगनिंग है। तो देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा सबके लिए ये नई बिगनिंग डिफर करेगी और सिंपली हो सकता है नए सिरे से आप पुरानी कोई चीज़ कर रहे हैं और इन द प्रोसेस बहुत ज़बरदस्त एक एनर्जी है, बहुत ज़बरदस्त एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट है जो भी आपकी लाइफ में हो रहा है या फिर जो भी आप चाह रहे हैं, एक बहुत ज़बरदस्त मोटिवेशन भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि बस आप पावर हाउस हैं एनर्जी का और अब जो भी आप चाहेंगे उसको अचीव कर सकते हैं, उसको पा सकते हैं। और देखिए अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए ये एनर्जी होना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ऐसी एनर्जी हो, होती है, nothing can stop us from achieving what we want. तो पॉजिटिव ही आपके पर्सनल फ्रंट में चीज़ें इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून इन एक्वेरियस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है show the world the real you. तो जो भी आप मन में महसूस कर रहे हैं किसी भी चीज़ के लिए, इंसान के लिए, आपने ना उसको छुपाना नहीं है। यहाँ पे देखिए बहुत ही क्लियरली लिखा हुआ है show the world the real you, अपनी real feelings, real emotions, real thought process आप बिना फिल्टर के लोगों से शेयर करें। आप ये ना सोचें लोग क्या सोचेंगे या फिर कोई भी और रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से अगर आप थोड़ा सा सीक्रेटिव हो रहे हैं या फिर खुल के ट्रांसपेरेंसी के साथ चीज़ों को नहीं कह रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत क्लियर मैसेज है कि आप जो भी रियलिटी में महसूस कर रहे हैं उसको ज़रूर उसी तरीके से कम्युनिकेट करें या फिर you know उसी तरीके से आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए, सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।